कि 59,000 सिक्षिक भरते मिन सामिल साथियों मैं डोकेट बिने पंड़ाई लहाबाद आप लोग को बताना चाहता हूं कि आज जेस्टिस राजन राय सबसे पहले जो है टैक्स से जुड़े हुए मैटर थे कुछ उसको लिए सबसे पहले सुने हैं इसके बाद जो है वो रेगु तो लेकिन मैं चुकी कोड़न बैठा था तो मैंने देखा कि लगभग 10-12 मुकदमे ऐसे थे जो कि टैक्स से जुड़े हुए थे तो सबसे पहले टैक्स वाला मैटर उन्हों सुना फिर इसके बाद जो है उन्हों फ्रेस केस लिया अभी तक 41 फ्रेस केस लिया जा चुके है तो 53 फ्रेस केस जबकि एक सच्छा है तो निश्ची दूरूप से काम का काभी काफी दवाओ है और केस इस समय जो है चुकि ज्यादा लग रहे हैं और आज जो फाइलिंग होगी कल जो फाइलिंग होगी और पर्शों फाइलिंग होगी वो सब पर्शों तक के जितने मैटर तो निश्ची दूरूप से इतना तो है कि अब क्लोजिंग डेट जो है इस वज़ा से जो है समर वकेशन के कारण एक जून से 30 जून तक कोर्ट बन रहेगी हाई कोर्ट वाला कि अर्जेंसी मैंटर के लिए चार-पांच बेंच चलेगी लखनो बेंच में लेकिन जो है ज्यादतर क्रिमिनल केस के बेल वगेरा के मैटर सुने जाएंगे और जो बहुत अतियावस्यक होगा सिविल मैटर उसी को सुना जाएगा निथन नहीं सुना जाएगा तो मरक काने का ताथ पर यह है कि 53 केस लगभग सुनेंगे हाला कि केस मेंसन हुआ है विपक्षियों की तरफ से तो मुझे लगता है कि केस लगभग दो से तीन बज़े की बीच में अगर नहीं आएगा तो तीन से चार बज़े की बीच में आने के प्रबल चांस है और बहुत ज्यादा टाइम नहीं वहोगा यह चाकड़े रख सकती है या क्या होगा फिलाल तो आज की स्थिती पर हमारी नजर बनी हुई है हम हाई कोल्ट में लाइब जो है आपको अपडेट देते रहेंगे अभी तक यह मान के चलिए कि आधे फ्रेस लिए गये हैं और आधे फ्रेस अभी बाकी हैं तो कुल्मिला कि यह जान लीए कि केस पर अपने बहुत कम सुनवाई होना है बहुत ज्यादा सुनवाई नहीं होना है और यह प taperist Sabira यहां आपको देना चाहता है कि आज जो फाइल कि कर जो फाइल को कि आधो सरकार का क्या स्टेंड आता इस पर नजर रहेगी हमारी धन्यवाद दोस्तों